बाईस में तो ऑल आउट हो गई जीरो पर, सरकारें से बाहर कर दिए। ऐसा तेजस्वी यादव छक्का मारा कि चारों खाने चित्त। उनकी उल्टी गिनती भाजपाइयों की शुरू हो गई है। ये आग बिहार से जो निकली है लपट, ये दिल्ली तक जाएगी और दिल्ली से ही बेदखल कर दिया जाएगा।
नमस्कार, मेरा नाम प्रेम है और आप Live Cities देख रहे हैं। देखिए, छेदी पासवान जो सांसद है उन्होंने एक बड़ा आरोप लगा दिया और आरजेडी को दाऊद इब्राहिम से तुलना कर दिया। साफ तौर पे कह रहे हैं कि दाऊद इब्राहिम और आरजेडी में कोई फर्क नहीं है। इसी पे बात करने के लिए हमारे साथ आरजेडी के प्रवक्ता है Mrityunjay Tiwari. तिवारी जी, अब तो दाऊद इब्राहिम और आरजेडी का तुलना किया जा रहा है एक दूसरे से।
और अब यही सब न तुलना करेंगे और कुछ तुलना करने के लिए कुछ है। बीजेपी के पास, भाजपाइयों के पास कुछ है नहीं। और जो लोग तुलना कर रहे हैं वो ये भूल जा रहे हैं कि उनका पाठशाला यही आरजेडी था जहाँ से निकले हैं। प्रारंभिक शिक्षा, प्राइमरी शिक्षा जहाँ से ग्रहण किए हैं, जहाँ जिस विश्वविद्यालय से निकले हैं, कहाँ से निकले हैं जो आरोप लगा रहे हैं। तो अब वहाँ चले गए तो अब उनको याद आने लगा। अब ये बात ही नहीं करना चाहते पढ़ाई लिखाई, दवाई कमाई, सिंचाई सुनवाई कार्रवाई पर। अब कंपटीशन है भाजपाइयों में, इसलिए कंपटीशन है कि ऐसा गुगली में भाजपाई फंसी है कि चारों खाने चित्त है। 9 अगस्त 2022 को सीधे क्लीन बोल्ड हुई पूरी भाजपाई धाराशाही हो गई बिहार में। अब केंद्र की बारी आई है। तो जैसे जैसे 24 का चुनाव नज़दीक आ रहा है तो भाजपा में आपस में ही कंपटीशन है, होड़ लगी हुई है। दर्जनों देखेंगे आप, सारे नेताओं में होड़ लगी है, कौन क्या बोले जिसका जिनका खबर चले। उसे हम लोगों को क्या, ये सरकार काम कर रही है, नीतीश तेजस्वी की सरकार, बयानों पर नहीं कामों पर ध्यान दिया जा रहा है और काम बोलता है इस सरकार का।
कह रहे हैं कि चौबीस चौबीस के चुनाव में चालीस सीट जीतेगा बीजेपी।
हमारी चुनौती है। भरे बाईस में तो ऑल आउट हो गई जीरो पर, सरकारें से बाहर कर दिए। ऐसा तेजस्वी यादव छक्का मारा कि चारों खाने चित्त। तो ये 40 सीट नहीं, उनको सपना जो ठीक बोलते हैं हमारे डिप्टी सीएम श्री तेजस्वी यादव जी कि इन्होंने जो सर्वे कराई है उसमें दिखाया जा रहा है सैंतीस सीट पर हार रही है और तीन सीट में मुकाबला कांटे का है, वो तीन सीट भी महागठबंधन जीतेगा। इसी से बौखला करके ये लोग एक ही कैसेट बजा रहे हैं, राग अलाप रहे हैं।
25 में किसकी सरकार, महागठबंधन या बीजेपी?
अरे 25 में तो मुकाबला बिल्कुल साफ है, बिहार की जनता महागठबंधन के साथ है। 24-25 दोनों में भाजपाई को पता चल जाएगा जब जनता हिसाब मांगेगी पाई पाई का।
छेदी पासवान कह रहे हैं कि 25 में बीजेपी का सरकार बनेगा और नीतीश कुमार बिना कुर्सी के नहीं रह सकते हैं, वो किसी के साथ हाथ मिला लेंगे, वो दाऊद इब्राहिम ने क्यों नहीं है?
देखिए, आदरणीय छेदी पासवान जी जो बात कह रहे हैं, उनको पता है अच्छी तरह से भारतीय जनता पार्टी के जो आला कमान हैं, सब लोगों, सब लोग जो सीनियर लीडर हैं वो परेशान हैं। तो वो अब कोई न कोई आरोप लगाकर इसी तरह का निराधार बेतुका बयान दे करके सब लोग चाहते हैं चर्चा में बने रहें। इससे हम लोगों को कोई फर्क नहीं पड़ता है। उनकी उल्टी गिनती भाजपाइयों की शुरू हो गई है और बिहार से शुरू हुई है, दिल्ली तक ये आग बिहार से जो निकली है लपट, ये दिल्ली तक जाएगी और दिल्ली से ही बेदखल कर दिया जाएगा।
चलिए, ये आरजेडी के प्रवक्ता थे Mrityunjay Tiwari. इनका कहना है कि बिहार से आग निकली है, दिल्ली तक इसकी लपट जाएगी और दिल्ली से भी बेदखल कर दिए जाएंगे। बाकी की तमाम खबरों के लिए बने रहे Live Cities का साथ। धन्यवाद।